इसके लिए धन्यवाद, गाव आलों का जल जंगर जमीन पर अधिकार, जो बन अधिकार कानून है, तेरा बारा माँ, आप उसके बारे में, आप, आपको मालूम है कि लोगों को बन अधिकार पट्टे मिले हैं कि नहीं मिले हैं? दो बहुत कम लोगों को बिले हैं, और काफी लोग योजना से वंचित रहे हैं, क्योंकि वर्तमान सरकारे नहीं चाहती है, कि आदिवासियों को अपना हागा अधिकार मिले, अगर सरकारों के बन में, आदिवासियों के प्रती, अच्छी भावना होती, तो इस विदान सभा के एक भी आदिवासी वन भूमी से वन्ची तो नहीं रहता और सभी को अधिकार मिला होता आप इसके बारे में अगर आप चुनाव जीतेंगे तो इसके बारे में आपका क्या यूजना है कि वन अधिवासियों को वन अधिकार दिल्वाने का हम आदिवासी भाईयों को आश्वासन देते हैं कि हमारी बहुजन समाज पार्टी का विदायक अगर जीता जीता है तो इसकी लवाई हम आदिवासों के कंडे से कंदा मिलाकर जोर सोर से लवाई लड़ेंगे और आदिवासों के इसका हक और अधिकार दिलाने की पूरी-पूरी कोशिस करेंगे आपने वन अधिकार कानून पढ़ा है कभी? हादी आपने पड़ा है दावे के साथ कह सकते हैं अच्छा वनाधिकार कानून में प्रावदान क्या है बताईए वनाधिकार कानून में प्रावदान है कि जिना अधिवासी और जो अधिवासी है दो हजार छेता से पहले जिसका जमीन पर काफिज है उस जमीन का पट्ता हुझे दिया जाए और सारी मुल्बी सुईदाय भी उसको प्रमुआय कराए जाए और भी काफी हक और अधिकार वन अधिकार में दिये गया है अधिकार में नेपा में बुरानपूर में अपने अधिकारों के लिए हजारों अधिवासी गए कि उनके साथ जो अच्छा-चार हुआ तो आप साथ देने आये थे नहीं आये थे एसकी जानकारी नहीं थे तो अगर जानकारी है तो आप आ जाएंगे चलिए ठीक है किसानों के बारे में किसान को वाजिब भाव मिलना चाहिए बंडियों में उसके बारे में आपका क्या सोच है किसान भाईयों के बारे में मैं कहना चाहूंगा कि वर्तमान सरकार के समय में कई किसानों ने आत्मात्ते हैं कि और वर्तमान सरकार ने भी किसानों के उपर गोलिया चलाई आप लोगों को सभी को विदीत है हम किसान भाईयों के साथ में रहेंगे किसान भाईयों के अधीकारों की लडाई लणने के लिए रात और दिन तत्वर रहेंगे और एसी चीम गटना है नहीं होने देंगे हम दावे के साथ कहेंगे अधिवसी अत्याचार जलित अधिवसी ओपर जो अत्याचार होते अत्याचार अधिनियम के बचाव में आप खड़े होंगे सम्वीदान के बचाव में आप खड़े होंगे और आपका आरक्षन के बारे में क्या है सवीधान के बारे में हमारी पार्टी के सवीधान भी है हमारी बहुजन समाज पार्टी जो है पूरे देश में सवीधान बचाने का काम कर रही है सवीधान में कोछ संसोजन किये के उसके खिलाज भी पहनजी ने संसद में काफी आवाज उठाए और आपको विजित होगा कि उत्तरमदेश के सारनपूर जीले में जो दली धट्केचर हुआ उस गटना को लेकर बहन जी ने संसद में अपनी बात रखी बहन जी को अपनी बात रखने का अधिकार नहीं मिला इसलिए बहन जी ने लोग सबाबू राज सबा संसद का तुरंद करालों के लिए कोई रोजगार नहीं है तो कैसा रोजगार हो ना चहीं कि आपका कोई योजना है कि आऊ-पी आप्कों सोचना पाकी है कि अयुक्तर देश में स्वेश्य में बहुचंपार्टी चार-देश meu हमजण समाध पालटी कि सरकार बनी कि पूरे देश देश के आपके उत्तर प्रदेश के लोग सब बंबई में रोजगार कर रहे हैं वो आपका कहना सही है हमारे मद्यप्रदेश नेपानगर के भी बहुत से लोग उत्तर प्रदेश और गुजरात में और कई जगे काम कर रहे हैं तो रोजगार गैरेंटी योजना के बारे में अपने सुना है और वर्तमान सरकार जो रोजगार गैरेंटी पुरी तेरा से लागो नहीं करती है हम हंदेग परसे लागों करने की कोशिश करेंगे शिक्षा के निजी करण और शिक्षा के व्यवस्ता के बारे में आपका क्या कहना है शिक्षा ये मनुवाजी सरकार है मद्यप्रदेश में आस तक जितनी भी बनी इन्होंने हमारे बच्चों को तक्षा पहली से हाथ में कटोरों देने का काम किया ताकि यह अगर बढ़े हुंगे तो इनको भीक मांगने की दिक्कत लाए हमारी शिक्षा खतम की जा रही है कर्फ्षा आठ भी से पहली से आठ भी तक कोई बच्चा भेलनी होगा अगर वह पहली से आठ भी तक वे बच्चा पहेगा नहीं तो दस भी कमें पॉठ ओर अरक्षन नहीं मांगेदा यह इनकी सोच है और हमारा आरक्षन हत्म नहीं पॉठ नहीं चलता रहे और आरक्षन नहीं मिले यह इनकी नितिया है हम BG करन को खत्म करके सरकारी स्कूलों मे माच्टरों की भरतिया करकर उचिश शिक्षा का प्रावधान देंगे और हर गरिब का बच्चा घरिब के बच्चे से लेकर तो अभीकारी और मंत्री का बच्चा भी सरकारी स्कूल में परहे यह हम प्रावा लखेंगे